Hello friends, Monu tutorial academy में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में पढ़ने वाले हैं examination of cerebrospinal fluid. So cerebrospinal fluid को हम शॉर्ट फॉर्म में CSF कहते हैं फ्रेंड्स, जिसको हम हिंदी में मस्तिष्कमेरु द्रव की जांच यानी examination of cerebro cerebrospinal fluid. So इसका जो इंट्रोडक्शन है फ्रेंड्स वो है cerebrospinal fluid. ये क्या होता है? क्लियर होता है, कलरलेस होता है, ट्रांसपेरेंट होता है। Tissue fluid present in the cerebral ventricles, spinal canal and subarachnoid spaces. तो सुबरिकॉइड एक स्पेसेस होता है, यहाँ पे स्पाइनल कैनल प्रेजेंट होते हैं, ट्रांसपेरेंट होता है। बेसिकली क्या होता है फ्रेंड्स कि जो आपका CSF होता है, cerebrospinal fluid जो होता है, उसमें कोई कलर नहीं होता है, कलरलेस होता है, आपको बिल्कुल वाटरी दिखेगा, जैसे वाटर होता है बिल्कुल वाटरी दिखेगा आपको उसका कलर, ठीक है। So almost no blood cells, इसके अंदर कोई भी ब्लड सेल्स नहीं होते हैं। अगर ब्लड सेल्स होंगे तो वो ट्रांसपेरेंट नहीं होंगे, ठीक है friends. So proteins, little proteins और मोर सॉल्ट, यानी लिटिल प्रोटीन्स और मोर मोर सॉल्ट्स क्या होते हैं इसमें प्रेजेंट होते हैं, ब्लड सेल्स नहीं होता है। सो फ्रेंड्स, cerebrospinal fluid की लोकेशन क्या है? अब हम जानते हैं कि cerebrospinal fluid तो होता है जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में CSF भी कहते हैं, लेकिन ये एक्चुअल में होता कहाँ है? सपो ये यहाँ पे एक डायग्राम है फ्रेंड्स, ये आप देख सकते हो। ये जो ब्रेन है आपका, ठीक है, ये जो ब्रेन है इसके साइड का जो स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं, यहाँ पर जो ये पार्ट है स्काई ब्लू, स्काई कलर का, ये जो स्काई ब्लू कलर का जो पार्ट है ये है CSF, ठीक है। तो CSF क्या होता है, ये सबसे ऊपर होता है, ठीक है। तो यहाँ पर है राइट वेंट्रिकल, आप देख सकते हो राइट वेंट्रिकल है ये, ये आपका लेफ्ट वेंट्रिकल है, ये आपका थर्ड वेंट्रिकल है और ये फोर्थ वेंट्रिकल है और ये हमारा स्पाइनल कैनल है, ठीक है फ्रेंड्स, और ये हमारा CSF. अब आता है हमारा formation of csf. CSF की फॉर्मेशन क्या है friends? So CSF is a formed by choroid plexus situated within the ventricle. तो बेसिकली क्या है, जो CSF होता है फॉर्म्ड होता है choroid plexus situated within the ventricles. तो ये वेंट्रिकल्स मैंने आपको बताया, राइट लेफ्ट जो वेंट्रिकल है हमारा, वहाँ पर क्या होता है, जो ये CSF होता है, cerebrospinal fluid होता है, वहाँ पे फॉर्म्ड होता है। यहाँ पे प्लेक्सिस होती हैं, कोरोइड प्लेक्सिस सिचुएटेड होती हैं, जहाँ जो क्या होती हैं विद इन दी वेंट्रिकल के अंदर होती हैं, जहाँ से CSF फॉर्म्ड होता है। सो Choroid plexuses are tuft and capillaries present inside the ventricle. तो यहाँ पे क्या होता है, जो कोरोइड प्लेक्सस हैं ये क्या होते हैं, टफ्ट होते हैं, और जो ये कैपिलरी प्रेजेंट होते हैं किसके अंदर, वेंट्रिकल के अंदर। So present inside the ventricle. So a large amount of CSF is formed in the lateral ventricle. तो जो लेटरल वेंट्रिकल का पार्ट है फ्रेंड्स, जैसे डायग्राम में हमने दिखाया कि जो आपका लेटरल वेंट्रिकल का जो पार्ट है वहाँ पर क्या होता है, CSF लार्ज अमाउंट में फॉर्म होता है। ठीक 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 है फ्रेंड्स, वहाँ पे लार्ज अमाउंट में CSF फॉर्म्ड होते हैं। अब आता हमारा circulation of CSF. CSF की सर्कुलेशन किस तरह होती है? सो लेटरल वेंट्रिकल, वहाँ पे जब हमने लेटरल वेंट्रिकल देखा वहाँ से क्या होता है, फोरमैन ऑफ मैनरो, तो इसमें इंट्रावेंट्रिकुलर फोरमैन होता है, एंड देन थर्ड वेंट्रिकल में आता है ये, फिर सेरिब्रल एडिक्वेट ऑफ स्लाइविस, स्लाइविस में आता है, एंड फोर्थ वेंट्रिकल में foramen of Magendie and subarachnoid space of brain and spinal cord. तो फ्रेंड्स जब मैंने आपको बताया कि जो ये ब्रेन है, ये जो इसका आउटर लेयर था, जो ये आउटर लेयर है जहाँ पे ये प्रेजेंट है CSF, ये है सब एक्रिनिकॉइड स्पेस। यहाँ पर क्या होता है, स्पाइनल कॉर्ड तक क्या होता है, यहाँ पे ये ब्रेन के आसपास आ जाती है। ठीक है, तो ये हमारा है ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड के पास। तो ये होता है हमारा circulation of CSF, ये कहाँ कहाँ पे ये सर्कुलेट होती है। Functions of CSF. So friend CSF का फंक्शन क्या होता है? बेसिकली हमारी बॉडी के अंदर, हमारे ब्रेन में जो CSF है उसका बेसिकली फंक्शन क्या है वहाँ पे, क्योंकि अगर हमारे ब्रेन के अंदर या हमारे अंदर कुछ भी प्रेजेंट है, हमारी CSF प्रेजेंट है, cerebrospinal fluid प्रेजेंट है, तो उसका कोई ना कोई फंक्शन होगा हमारी बॉडी के अंदर जो वो एक रोल प्ले कर रही है। So cerebrospinal fluid has four major functions. तो हमारी ह्यूमन बॉडी के अंदर जो cerebrospinal fluid है उसके बेसिकली फोर मेजर फंक्शंस हैं। सो फर्स्ट है हमारा physical support of neural structure. जो हमारे न्यूरल स्ट्रक्चर है, न्यूरल का मीन्स कि आपका न्यूरो सिस्टम जो है, न्यूरो सिस्टम को क्या करता है, सपोर्ट करता है फ्रेंड्स। ठीक है, ये न्यूरो सिस्टम को सपोर्ट करता है। Accretion and sink action, excretion and sink action होता है friends, and intracerebral transport and control of the chemical environment of the central nervous system. तो फ्रेंड्स ये क्या करता है, जो इंट्रा सेरेब्रल है, इंट्रा सेरेब्रल जो ट्रांसपोर्ट होता है वो CSF के थ्रू होता है। ठीक है, और कंट्रोल करता है केमिकल इन्वायरमेंट को of the central nervous system.
तो सेंट्रल नर्वस सिस्टम जो है हमारा CNS जो है उसकी केमिकल इन्वायरमेंट को भी कंट्रोल करता है हमारा CSF। So cerebrospinal fluid provides a water jacket of a physical support. तो जैसे कि आप जानते हैं कि ये हमारा स्कल होता है, स्कल के अंदर हमारा ये ब्रेन होता है, ठीक है, इसके अंदर cerebrospinal fluid है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, एक वाटर जैकेट होता है। वाटर जैकेट हम कह सकते हैं कि एक फिजिकल सपोर्ट कर रहा है CSF जो हमारी ब्रेन के अंदर। अब आता है फ्रेंड्स हमारा examination of CSF। CSF की एग्जामिनेशन हम किस किस तरीके से कर सकते हैं लेबोरेटरी के अंदर। सो फर्स्ट ऑफ ऑल है physical examination, then chemical examination and cytological examination, bacteriological examination. तो बेसिकली बात करें physical examination की, तो हम फिजिकली तरीके से, मतलब कि नॉर्मल तरीके से कह सकते हैं कि हम स्लाइड देखकर या उसमें सेल्स वगैरह देखकर हम उसकी physical examination कर सकते हैं, माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन कर सकते हैं। chemical examination मीन्स कि आप कुछ केमिकल्स उसमें इंक्लूड करेंगे जिससे आप CSF की अदर एग्जामिनेशंस कर सकते हैं। साइटोलॉजिकल जो उसमें टिश्यूज़ प्रेजेंट हैं आप उसकी एग्जामिनेशन कर सकते हैं। बैक्टीरियोलॉजिकल एग्जामिनेशन की CSF के अंदर कोई बैक्टीरिया वगैरह आप एग्जामिन कर रहे हैं, that is called bacteriological examination. So increase glucose level in the CSF, इसको हम हाइपर ग्लूकोसिया कहते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। सो हाइपर ग्लूकोसिया क्या है हमारा, जिसके अंदर CSF के अंदर हाई ग्लूकोज लेवल हो जाता है, ठीक है। Decrease glucose level is CSF hypoglycaemia है, ठीक है। So increase number of white blood cell in CSF, pleocytosis. So pleocytosis एक ऐसा कंडीशन है फ्रेंड्स जिसके अंदर जो क्या है नंबर इंक्रीज हो जाता है WBC का, ठीक है, CSF के अंदर। अब CSF है फ्रेंड्स, CSF के अंदर सेल्स भी हैं, तो इसके अंदर क्या होगा, जो WBC सेल्स होंगी, वाइट ब्लड सेल्स, उनका नंबर क्या है इंक्रीज हो जाएगा। Physical examination of CSF, CSF का हम physical examination कैसे कर सकते हैं? तो physical examination के लिए फ्रेंड्स हम क्या करते हैं, कलर होता है हमारा। सो, सबसे पहले हम उसको एग्जामिन करेंगे वो फिजिकली कैसा दिख रहा है। सो, यहाँ पर है नॉर्मल, कलरलेस होता है, red in first tube, clear in the last tube, turmeric tap. So all tubes have the same red colour, subarachnoid and intracentral haemorrhagic. तो बेसिकली क्या होगा, अगर नॉर्मल होगा तो कलरलेस दिखेगा, अगर रेड दिख रहा है तो उस केस में क्या होता है कि इसमें इंट्रासेल होमोरेजी जो है होने के चांसेस होते हैं। अगर येलो है तो इंक्रीज बिलिरुबिन, बिलिरुबिन अगर इंक्रीज है तो फ्रेंड्स उस केस में क्या होता है, CSF येलो हो सकता है। Pink and orange, ब्लड ब्रेकडाउन प्रोडक्ट्स, तो अगर कहीं ब्लड ब्रेकडाउन हुआ है तो वहाँ पे जो ब्लड के प्रोडक्ट्स होते हैं उनकी वजह से क्या है कि आपको पिंक या ऑरेंज दिख सकते हैं।
अगर CSF आपको ग्रीन कलर का दिख रहा है तो that is there is infection and increased bilirubin. तो बिलिरुबिन इंक्रीज के केस में भी ग्रीन भी दिख सकता है एंड कोई इन्फेक्शन है तो भी ये ग्रीन कलर शो कर सकता है।
अपीयरेंस की बात करें तो normal CSF is clear and cloudy जो होता है due to the presence of leukocytes. अगर ल्यूकोसाइट्स प्रेजेंट होंगे फ्रेंड्स तो ये क्लाउडी दिखेगा आपको, ठीक है। टर्बिड है due to presence of large number of cells. तो अगर लार्ज नंबर ऑफ सेल्स है फ्रेंड्स तो ये आपको क्या कर सकता है, ये आपको टर्बिड दिख सकता है। Chemical examination of CSF. CSF का केमिकल एग्जामिनेशन क्या होता है friends? So sugar, protein, chloride are checked routinely. तो बेसिकली क्या होगा कि अगर आपका जो CSF है उसके अंदर शुगर, प्रोटीन या क्लोराइड्स कुछ भी प्रेजेंट होगा तो आप रूटीन तरीके से उसमें एंजाइमेटिक रिएक्शन करवा के आप उसका पता लगा सकते हैं कि एक्चुअल में आपके CSF के अंदर, cerebrospinal fluid के अंदर शुगर, प्रोटीन या क्लोराइड प्रेजेंट है या नहीं है। So enzymes, ammonia and amines, electrolytes and other biochemical like tumour marker may be estimated in CSF if indicated. तो CSF फ्रेंड्स ये जो टेस्ट हैं, जो केमिकल एग्जामिनेशन, physical examination जो किए जाते हैं, ये ड्यू टू अगर आपको कोई सिम्टम्स नज़र आ रहे हैं, कुछ इन्फेक्शन है, इस केस में क्या होता है कि ये डायग्नोसिस किए जाते हैं। CSF glucose, so CSF glucose क्या है? Normal value care 50 to 80 mg per decilitre. So CSF glucose के अंदर क्या होता है, जो नॉर्मल वैल्यू होती है वो 50 टू 80 होती है, ठीक है फ्रेंड्स। डिक्रीज़ का मतलब है कि ये कम हो जाना, यानी किस कंडीशन में ये डिक्रीज़ हो जाती है। CSF ग्लूकोज जो है वो बेसिकली जो 50 है, 50 की रेंज यहाँ 50 से 80 ये नॉर्मल है, ठीक है फ्रेंड्स। अगर 50 से कम जा रही है, यानी 30, 20, 10, 5, 2, 0, 0 माइनस में, तो ये क्या होगी, ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन के केस में हो सकती है, इन्फ्लामेटरी कंडीशन के केस में हो सकती है, हाइपोग्लाइसीमिया, ठीक है, ये डिक्रीज कंडीशन है, यहाँ पे ये हो सकता है। नॉर्मल करें तो वायरल इन्फेक्शन हो सकता है और इंक्रीज के केस में हाइपरग्लाइसीमिया हो सकता है। Chemical examination of CSF. CSF का chemical examination CSF protein. So basically जो CSF प्रोटीन है, अभी हमने CSF ग्लूकोज पढ़ा केमिकल एग्जामिनेशन के, हम CSF प्रोटीन पढ़ेंगे। So normal value are 15 to 45 mg per decilitre.
इंक्रीज हो सकता है impaired blood CSF barrier, inflammatory condition, example में मेनिंजाइटिस और haemorrhagic. CSF circulation defect, CSF circulation जब डिफेक्ट होता है तो उस कंडीशन में क्या होता है फ्रेंड्स, ब्रेन ट्यूमर या ब्रेन एब्सेसेस होने के चांसेस होते हैं। Chemical examination of CSF, CSF का जो केमिकल एग्जामिनेशन थर्ड है हमारा क्लोराइड है। क्लोराइड की जो नॉर्मल लेवल होती है 650 टू 750 एम जी पर डेसीलीटर है। डिक्रीज होगा बैक्टीरियल मेनिंजाइटिस, बैक्टीरियल मेनिंजाइटिस के केस में ये होता है 600 टू 700 एम जी पर डेसीलीटर। टीबी मेनिंजाइटिस बिलो 600, ठीक है, उसमें ये डिक्रीज हो जाता है। Microscopic examination of CSF, CSF का माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन क्या होगा friends, wet mount, examined for RBC, WBC, any other cells, micro organisms. तो हम red blood cell, white blood cell और अदर सेल्स को म-, जो है वेट माउंट करके क्या करते हैं, CSF के अंदर से हम इसकी, अ, रेंजेस पता करते हैं कि आरबीसी की वैल्यू कितनी है, डब्ल्यूबीसी की कितनी है, ठीक है, और अदर सेल्स या माइक्रो ऑर्गेनिजम्स उसमें प्रेजेंट है या नहीं है। So condition causing neutrophilia increase in neutrophils. So neutrophils increase जब होता है फ्रेंड्स, उसको हम न्यूट्रोफिलिका बोलते हैं। So bacterial, pyogenic meningitis, brain abscesses और ब्रेन इन्फार्क्ट। सो बेसिकली इस कंडीशन में क्या होता है कि न्यूरोफिलिका जो है वो कॉज करती है, तो ब्रेन एब्सेसिस होने के, ब्रेन इन्फार्क्ट होने के एंड, uh, पायोजेनिक मेनिंजाइटिस होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, इंक्रीज हो जाते हैं, ठीक है। So condition causing the eosinophilia, so parasitic infection and fungal infection. Parasitic infection, fungal infection के अंदर क्या होता है फ्रेंड्स कि यहाँ पर जो इसाइनोफिलिया है वो कंडीशन कॉज करता है, ठीक है, पैरासाइटिक इन्फेक्शन का और फंगल इन्फेक्शन का। Condition causing lymphocytosis, increase in lymphocyte. अगर लिम्फोसाइट इंक्रीज होता है फ्रेंड्स तो कौन-कौन सी कंडीशन कॉज होती है, वायरल मेनिंजाइटिस होता है, ट्यूबरक्लोसिस मेनिंजाइटिस होता है, क्रॉनिक मेनिंजाइटिस होता है एंड डिजनरेटिव डिसऑर्डर होते हैं, ठीक है। सो वायरल मेनिंजाइटिस ये सारा हमारा क्या है कि ये आपका ना एक इन्फेक्शन होता है, ठीक है, वायरल एंड बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है ये आपकी बॉडी के अंदर कि अगर कोई भी वैल्यूज़ आपकी, अ, CSF के अंदर इंक्रीज हो जाती है तो वो क्या होती है कि आपको ये इस कंडीश-, ये कंडीशन आपके कॉजेज हो जाते हैं, ठीक है। So condition causing increase in plasma cells, so tuberculosis, meningitis, multiple sclerosis. तो ये जो डिजीजेज है, कंडीशन है, कॉज होती हैं किसके, प्लाज्मा सेल्स के इंक्रीज होने से। So condition in which malignant cell are seen in CSF.
तो कुछ ऐसी कंडीशंस है जिसके अंदर मैलिग्नेंट सेल देखने को मिलती है हमें CSF के अंदर, cerebrospinal fluid के अंदर। सो मेटास्टिक ट्यूमर, मेटास्टिक ट्यूमर है जिसके अंदर हम CSF के अंदर मैलिग्नेंट सेल को देख सकते हैं। ल्यूकेमिया एक है जिसके अंदर इसमें लिम्फोमा है and spinal cord tumour, spinal cord tumour के अंदर भी हम मैलिग्नेंट सेल को देख सकते हैं। अब आता है हमारा differential count. Differential count indicated when the total count is elevated. Various method होता है इसका सेंट्रीफ्यूगेशन। सो फर्स्ट हमारा centrifugation, if the total cell count is less 500 cell per microlitre membrane filtration. तो सेंट्रीफ्यूगेशन क्या है फ्रेंड्स कि if the total cell count is less than 500 cells per microlitre, अगर 500, uh, सेल्स पर माइक्रोलीटर आता है तो ये सेंट्रीफ्यूगेशन करते हैं। So membrane filtration, even a small number of cells can be examined. तो मेम्ब्रेन फिल्ट्रेशन कब करते हैं फ्रेंड्स, जब हमें नौ small number of cells exam करना होता है। सो सेडिमेंटेशन टेक्निक, एक सेडिमेंटेशन टेक्निक होती है जिसमें सेडिमेंट बैठता है, उस टेक्निक से भी हम करते हैं। फॉर स्ट्रेनिंग, स्ट्रेनिंग में हम रोमांस की स्ट्रेन यूज़ करते हैं। एक हमारा रैपिड स्टेन भी होता है जिसको हम डिफ स्टेन भी कहते हैं friends. So how the test is perform, अब हम पता करेंगे कि हम टेस्ट किस तरीके से परफॉर्म करते हैं, CSF का सैंपल हम किस तरीके से कलेक्ट करते हैं। So there are different way to get a sample of CSF. Lumbar puncture, spinal tap are the most common method. तो बेसिकली क्या होता है फ्रेंड्स कि हम लंबर पंचर करते हैं। लंबर पंचर में क्या होता है, जो हमारे वर्टिब्रे होते हैं, ठीक है, हम उसमें क्या करते हैं, जो हमारा स्पाइनल टैप होता है, स्पाइनल टैप लंबर पंचर जो है हमारा, वहाँ से हमारा एक कॉमन मेथड है CSF कलेक्ट करने का। So you will lie on your side, जैसा कि आप इसमें देख सकते हैं कि यहाँ पे ये निडल है, ठीक है, इन्होंने निडल लगा रखी है, ये, ये स्पाइन है एंड cerebrospinal fluid इस ट्यूब के अंदर है जो कलेक्ट कर रहे हैं। So you will lie on your side with your knees pulled up toward the chest and chin, so tucked and downward. Sometime the test is done setting up and bent forward. तो क्या होता है, समटाइम क्या होता है कि बैठ के भी सैंपल देते हैं। कैसे, जैसे ये, ये ऐसे लेटे हुए हैं ना, ये बैक साइड में ऐसे झुक के, ये ऐसे झुक के बैठते हैं, ठीक है, और यहाँ से ये सैंपल लिया जाता है। So after the back is cleaned, the health care provider will inject a local numbing medicine. तो एक नंबिंग मेडिसिन होती है जिसको हम एनेस्थेटिक कहते हैं, एनेस्थीसिया भी कहते हैं, ठीक है। So into the lower spine a spinal needle will be inserted. तो फिर क्या करेंगे हम, इसको क्लीन करने के बाद स्पाइनल नीडल जो है वो इंसर्ट करेंगे। An opening pressure is sometime take the abnormal pressure can indicates infection is other problem.
सो ओपनिंग प्रेशर जो है क्या करता है, कभी-कभी एबनॉर्मल प्रेशर इंडिकेट करता है जो अगर इन्फेक्शन है, ठीक है, और कोई अदर प्रॉब्लम है, तो एक इंडिकेशन होती है फ्रेंड्स पता करने की कि कोई एबनॉर्मल प्रेशर होता है जिसकी वजह से ये इन्फेक्शन इंडिकेट कर लेता है। So once the needle is in position and after the CSF pressure are measured, a sample of 1 to 10 millilitre, ठीक है, CSF is collected in a 4 vials. तो 4 वायल्स के अंदर हम सैंपल को कलेक्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स आप नीडल देख सकते हो कितनी लंबी होती है, ये सिरिंज अलग ही आती है इसको सैंपल कलेक्शन के लिए, ठीक है। So the needle is removed, जब आप सैंपल कलेक्शन कर लेंगे तो नीडल रिमूव करना है। The area is cleaned and a bandage is placed over the needle site and you may be asked to remain lying down the short time after the test. तो क्या होगा कि फ्रेंड्स पेशेंट को ये कहना है कि नीडल रिमूव करने के बाद आप उसे क्लीन करेंगे, बैंडेज लगाएंगे और उसे वापस से लेटने के लिए बोलेंगे शॉर्ट टाइम के लिए, ठीक है। सो फ्रेंड्स हमारा जो CSF है cerebrospinal fluid, हमने पहले भी इस पर पढ़ रखा है हमने कि cerebrospinal fluid के अंदर बेसिकली हमारा जो ब्रेन है, ब्रेन हमने ये टॉपिक पढ़ रखा है, आज हमने CSF पढ़ लिया है। सो ये दोनों कनेक्टेड है फ्रेंड्स, तो आप सबसे पहले ब्रेन जरूर टॉपिक पढ़िएगा एंड देन CSF पढ़िएगा, क्योंकि उसके पार्ट्स भी आपको पता होना चाहिए कि कहाँ से कौन से पार्ट हैं, CSF कहाँ प्रेजेंट होता है। आज हमने उसके बारे में पढ़ा, CSF के बारे में, cerebrospinal fluid के बारे में, हम उसके किस किस तरह से टेस्ट लगा सकते हैं और CSF सैंपल हम कहाँ से कलेक्ट करते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, फ्रेंड्स को शेयर करना मत भूलिएगा फ्रेंड्स, और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हम इसी तरीके से आपको वीडियोस बनाते रहें। अगर आपका कोई टॉपिक है तो आप comment box में लिख सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है फ्रेंड्स। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.